नमस्कार साथियों, आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं Ncert science class 9th कक्षा नौवीं में एनसीईआरटी विज्ञान से आज का हमारा अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, यदि क्रिया सदैव प्रतिक्रिया के बराबर है तो स्पष्ट कीजिए कि घोड़ा गाड़ी को कैसे खींच पाता है। ठीक है, तो देखो ये जो क्वेश्चन है ये न्यूटन की गति के तीसरे नियम से लिया गया क्वेश्चन है, उसका एक तरह से एग्जाम्पल है। तो गाइस मैंने न्यूटन की गति का प्रथम, द्वितीय और तृतीय तीनों नियम समझा दिए हैं। इससे पहले अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देख लीजिए। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको वो वीडियो जो है मिल जाएगा, तो आप देख लीजिएगा। ठीक है, अब न्यूटन की गति का तीसरा नियम क्या होता है, तो प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत क्या होती है, प्रतिक्रिया होती है, बस इतना सही है। तो लिखेंगे इसका आंसर क्या बताएंगे, जब गाड़ी को खींचने के लिए घोड़ा पृथ्वी की सतह को अपने पैरों से पीछे की ओर धकेलता है। देखा होगा आपने कि जब गाड़ी को खींचना होता है तो घोड़ा क्या करता है, अपने पैरों से पृथ्वी को पीछे की ओर धकेलता है। तो आगे बताएं, न्यूटन की गति के तृतीय नियमानुसार धरती की सतह भी घोड़े के पैरों पर उतना ही क्या करती है, प्रतिक्रिया बल लगाती है, विपरीत दिशा में लगाती है, जिसके कारण गाड़ी आगे की ओर बढ़ती है। ठीक है गाइस, तो ये जो क्वेश्चन है ये आपको तब समझ में आएगा जब आप न्यूटन की गति का तृतीय नियम सीख लेंगे। मैंने उसमें तीसरा नियम भी समझाया है, साथ में उसका उदाहरण भी दिया हुआ है। ठीक है गाइस, तो आपसे रिक्वेस्ट है एक बार वो वीडियो देख लीजिए, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा न्यूटन की गति के प्रथम, द्वितीय और तृतीय नियम में। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।